जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं PGCIL recruitment 2020 के बारे में, जो कि रिसेंटली जारी की गई है और जिसमें कि ऑल इंडिया से कैंडिडेट बिना किसी एप्लीकेशन फ़ीस के आवेदन कर सकता है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। पर दोस्तों इसके पहले जो आपका इस वीडियो का जीके का क्वेश्चन है वो देख लेते हैं, इसके बाद बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर आपका सवाल है, लोक नृत्य करने वाले को कहते हैं। तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए लैकिक, ऑप्शन बी लोक नायक, ऑप्शन सी लोक नर्तक और ऑप्शन डी लोगों के साथ नाचना। तो जो भी आपको लगता है राइट आंसर है वो आपको कमेंट के माध्यम से बताना है और साथ ही आपको वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर आप थोड़ा शॉर्ट में देख लीजिए, फिर इसके बाद मैं आपको प्रत्येक जानकारी इसके Official Notification से कंफर्म कराऊंगा। तो नेम ऑफ the organisation आपका power grid corporation of India limited है, जिसको शॉर्ट फॉर्म के अंदर PGCIL बोलते हैं। जॉब टाइप आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है और जॉब नेम यहाँ पर आपकी अप्रेंटिस की है। टोटल वैकेंसी आपकी सभी ट्रेड को मिलाकर के 114 निकाली गई है। जॉब लोकेशन आपकी महाराष्ट्र, गोवा एंड छत्तीसगढ़ रहने वाली है, बट इसमें मैं आपको बता दूं कि ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। Starting date to submit online application form 23 मई 2020 है और आवेदन करने की अंतिम तिथि 14 जून 2020 रखी गई है। अब इसमें आप लोग फॉर्म फिलअप कैसे कर पाओगे, तो मैं आपको बता दूं कि मैंने फॉर्म फिलअप की वीडियो ऑलरेडी बना दी है। अगर आपने चैनल को फॉलो किया है तो आप जानते भी होंगे कि इसकी वीडियो आ चुकी है, जो कि अभी आप यहाँ पर वीडियो में भी देख पा रहे हो। आपको इस वीडियो का डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कि आप देख पा रहे हो। आपको लिंक ओपन करके ये वीडियो वॉच करके इसमें अगर आप एलिजिबल पाए जाते हो आपकी क्वालिफिकेशन या, या अन्य जानकारी के अनुसार, तो आप इसमें अप्लाई कर लीजिएगा। अब चलिए अन्य जानकारी भी देख लेते हैं। तो ये इसका Official Notification है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। ये एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है, इसमें आपको ट्रेड के नाम दिए गए हैं, साथ ही किस ट्रेड पर आपको मंथली क्या स्टाइपेंड दिया जाएगा वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। बेसिकली इन ट्रेड पर आपको पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाएंगे और जो ट्रेड आपके डिप्लोमा वाले हैं और असिस्टेंट ह्यूमन रिसोर्स है, इसमें आपको बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। यहाँ पर आपको ये भी दिया है कि interested candidates who have passed their final year examination not before two years, यानी कि अगर आपने अपनी क्वालिफिकेशन जो भी इसमें आपसे मांगी है आवेदन करने के लिए वो दो साल पहले तक की है, जैसे कि अभी 2020 है तो 18 या 19, अगर आपने 19 के अंदर की है तो आप तभी आवेदन कर पाओगे। अगर आपने अपनी क्वालिफिकेशन इसके पहले कंप्लीट किया तो आप इसमें एलिजिबल नहीं हो पाओगे। अब चलिए जो अन्य जानकारी है और वैकेंसी डिटेल है वो भी देख लेते हैं। ये आपकी क्वालिफिकेशन हो चुकी है, इसमें ट्रेड वाइज ही आपसे क्वालिफिकेशन मांगी है, यानी कि अगर आप आ, आपका जो ट्रेड है ग्रेजुएट इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, तो आपके पास जो ग्रेजुएट की योग्यता है वो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंदर होनी चाहिए इसमें आवेदन करने के लिए। अब यहाँ पर जो आपका वैकेंसी डिटेल है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये आप देख लीजिए, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ से आपको अप्लाई ऑनलाइन करना है। आप यहाँ पर ट्रेड नेम और किस रीजन के लिए वो पद निकाला है वो, साथ ही आपकी यहाँ पर जो स्टार्टिंग डेट है वो और एंडिंग डेट आप देख सकते हो, किस ट्रेड के लिए कितने पद है वो भी आप यहाँ पर चेक कर पा रहे हो। तो ये आपकी यहाँ पर ट्रेड वाइज वैकेंसी डिटेल भी हो चुकी है और इसमें आवेदन करने के लिए आपको कोई एप्लीकेशन फ़ीस देने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है किसी भी कैटेगरी कैंडिडेट को, यानी कि सभी कैटेगरी कैंडिडेट फ्री में आवेदन कर पाएंगे। और एज लिमिट इन्होंने यहाँ पर नहीं बताई है, बट आपकी जो एज लिमिट है वो अठारह से सत्ताईस साल के बीच होनी चाहिए, क्योंकि ये ट्रेड हायर ट्रेड है जिनमें कि आपसे ग्रेजुएट की योग्यता मांगी है, तो इतनी एज लिमिट आपको दी जाती है। तो दोस्तों जो लोग इसमें एलिजिबल पाए गए हैं वो लोग इस वीडियो को देख करके अप्लाई कर ले, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों यदि आपकी PGIL apprentice भर्ती 2020 के बारे में पूरी जानकारी, I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।